Hello friend, welcome to online free study. तो RRB NTPC exam analysis के लिए लेकर आ गया हूँ मैं आपके लिए, और दोबारा से फ्रेंड देखिए वीडियो हमारी आने लगी है। ओके, कुछ दिनों से वीडियोस नहीं आ रही हैं आपके लिए, sorry for that. Okay, offline classes में थोड़े से बिजी हो गए थे, तो अब ऑनलाइन क्लासेस भी आएंगी, ऑफलाइन भी होंगी, ऑनलाइन भी होंगी, सब कुछ होगा। ठीक है, कुछ क्वेश्चन जो है मेरे पास हैं, जीके क्वेश्चन हैं जो कि सेकंड शिफ्ट के हैं, फर्स्ट शिफ्ट के मैंने नहीं कराए हैं। कल से फर्स्ट शिफ्ट के, सेकंड शिफ्ट के सारे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ मिलेंगी, करंट अफेयर में बताऊंगा एक साल का जो आपके एग्जाम में आ रहा है। ओके, और आने वाले देखिए, अगर आप एमपी पुलिस के लिए पढ़ रहे हैं, एमपी पुलिस के लिए, एमपी पीएससी के लिए पढ़ रहे हैं, तो online free study best platform रहेगा आपके लिए आने वाले फ्यूचर में, जो कि आपका एग्जाम है, क्योंकि मैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको लिए डालने वाला हूँ जो कि आपकी एमपी पुलिस के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। ठीक है, तो फ्रेंड यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आए हुए हैं, वो मैं बता रहा हूँ आपको। यहाँ पर आपको पहले सब्सक्राइब कर लेना है, बेल का आइकन ऑल पर दबा लेना है, जिससे कि नोटिफिकेशन आ जाए, वो आपको सारी वीडियोज़ के जो नोटिफिकेशन आए और उनको वीडियो को आप देख पाएँ। चलिए चलते हैं, देखते हैं आपका एग्जाम में क्या पूछा गया। तो फ्रेंड कुछ क्वेश्चन है हमारे पास RRB NTPC CBT 2 का। आज जो देखिए पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, त्रिक का नियम इनमें से किसने दिया? तो डोवे नाया, डोवे राइनर। ठीक है, मैं लिख देता हूँ, थोड़ा दिख नहीं रहा, कल से सही से आ जाएगा। ठीक है, सारी चीज़ें लिख कर जो पीपीटी रहेगी वो आपको पीपीटी रूप में मिलेगी। डोबे राइन, ओके राइनर ओके नर है, ठीक है, राइनर, ओके, तो वो मिल जाएगी। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया गया था M P four M okay M P four J P E G M K B, इनमें से कौन जो है वीडियो फाइल का एक्सटेंशन नहीं है। वीडियो फाइल का एक्सटेंशन का मतलब है आप जेपीजी फाइल जो रहती है वो ऑप्शन में है आपका, जेपीजी जो रहती है वो आपके फ़ोटो की, जो आप फ़ोटो खींचते हो उसकी एक एक्सटेंशन फाइल होती है। एम पी फोर हुआ, एम के बी हुआ, ओके। इसके बाद जो है एच डी वीडियो आती है, वो जो वीडियो आती है एम पी फोर, ये सारी की सारी कैसे आती है, वो वीडियो फाइल को सपोर्ट करती है, ना कि जेपीजी जो फाइल है उसको सपोर्ट जेपीजी जो करती है वो फोटो के लिए करती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो आ रहा है जेपीजी का आंसर यहाँ पे जेपीजी रहेगा। इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इनमें से कौन सा साइंटिस्ट एटॉमिक बम से रिलेटेड है या संबंधित है? क्या है? संबंधित है। ओके, क्या भैया संबंधित है? कुछ चीज़ गलती हो गई है जल्दी लिखने में, क्योंकि मैंने नहीं लिखा भाई, दूसरे व्यक्ति ने लिखा है, ठीक है, मेरी सिस्टर ने लिखा है। तो रॉबर्ट ओपेनहेमस, ठीक है, और रॉबर्ट, ओके, रॉबर्ट ओपेनहेमस होता है ये। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर इंटरपोल का जो है हेडक्वार्टर कहाँ है? इंटरपोल का हेडक्वार्टर लियोन्स में है। लियोन्स में कहाँ पर है? फ्रांस में ही है। कहाँ पर? लियोन्स फ्रांस में है। ओके, हाइड्रोजन की पावर को किसने, ओके, किस में मापते हैं? जो हाइड्रोजन जो होती है उसकी पावर जो होती है वो किस में नापते हैं भैया? हाइड्रोजन की मतलब आपको पीएच स्केल में नापते हैं। किस में नापते हैं? पीएच स्केल में नापते हैं, ठीक है, इसमें नापते हैं, पीएच स्केल में नापते हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आता है भैया, बहुत बार आता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था देविका नंदन खत्री, पूरा नाम सुनिएगा, देविका नंदन खत्री ने कौन सी बुक जो है लिखी है? तो इन्होंने लिखी है चंद्रकांता। कौन सी लिखी है?
चंद्रकांता। ओके, चंद्रकांता बहुत ही फेमस पुस्तक है, ध्यान रखिएगा, आपने बचपन में पढ़ी होगी चंद्रकांता, चंद्रकांता की कहानियाँ, ये पुस्तक इन्होंने लिखी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, question number seven, fundamental rights यानी कि मौलिक अधिकार हमारे जो है किस देश से लिए गए? तो मौलिक अधिकार जो है यूएसए से, संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं। अब आपसे क्वेश्चन है कि कितने मौलिक अधिकार हैं टोटल हमारे पास, कितने फंडामेंटल राइट्स हैं, वो आपको क्वेश्चन कमेंट करना है, आंसर बताना है इसका। सॉरी आंसर क्वेश्चन तो मैंने बोल दिया, आपको इसका आंसर देना है, कमेंट करना है। चलिए आंसर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर ये रहा आपके लिए, जब कोई नदी पहाड़ से उतर कर चारों तरफ फैल जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। मान लीजिए पहाड़ है इस प्रकार से, नदी जो है कहाँ हो रही है, चढ़ रही है, चढ़ने के बाद वो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर फैल रही है। ओके, तो इसको क्या बोला जाएगा? तो यहाँ पर बोला जाएगा, देखो अगर ये नदी एक नदी या दो तीन नदी एक नदी मिलती तो उसको नदी बेसिन कहा जाता, लेकिन ये जो होगा वो नदी द्रोणी कहा जाएगा। ओके, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आएगा, बनिहाल दर्रा कहाँ पर है? तो बनिहाल दर्रा जम्मू एंड कश्मीर में है, जे एंड के में है, ध्यान रखिएगा कहाँ पर है, जे एंड के में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जो है ओके आयन बॉन्ड का नहीं है, ओके आयन बॉन्ड का गुण नहीं है, तो वहाँ पर ऑप्शन है आपको बताने में से कौन सा जो है आयन बॉन्ड का गुण नहीं है, तो आयनिक बॉन्ड का गुण नहीं है, तो यहाँ पर आपको ये बताना था। ठीक है, एक्चुअल में ऑप्शन में आपको देना चाहिए, ऑप्शन क्या है उसमें, वो ऑप्शन मुझे नहीं मिले। अगला क्वेश्चन है, अहमद लाहौरी ने कौन सा मॉन्यूमेंट बनवाया? तो भैया बहुत ही सिंपल है, ताजमहल। <clears throat> तो ताजमहल बनवाया, ध्यान रखिएगा ये यूनेस्को में लिस्ट में है, सात सात सबसे जो है ये मतलब जो मोनुमेंट है उसमें है, और हमारे इंडिया में तैंतीस मोनुमेंट है टोटल। ओके, उसमें से बहुत ज़्यादा जो है टोटल तैंतीस में से जो है लगभग जो है बारह जो है हमारे क्या है यू यूनेस्को में शामिल है। कितने? बारह। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। ओके, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर देखिए क्या पूछा है, गिरफ्तारी के विरुद्ध कौन सी जो है सुप्रीम कोर्ट जो है गिरफ्तारी के विरुद्ध जो है, अगर आप गिरफ्तारी के विरुद्ध गिरफ्तार होते हैं उसके विरुद्ध जो है कौन सा सुप्रीम कोर्ट जो है ओके इसका मतलब करता है, इसका मतलब जो प्रत्यक्ष करी करता है, तो ये होगा बंदी प्रत्यक्षकरण होता है, इसको कहते हैं बंदी प्रत्यक्षकरण से करना कहते हैं। अगला क्वेश्चन, लक्षद्वीप में कौन सी जो है, देखिए क्वेश्चन ये है था कि कौन लक्षद्वीप में बहुत दिनों से या बहुत पुरानी जो है कौन सी भाषा बोली जाती है, बहुत पुरानी भाषा या कहें इससे सबसे ज़्यादा पुरानी भाषा या सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा जो है मलयालम है। कहाँ पर? लक्षद्वीप में। याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लक्षद्वीप का क्वेश्चन है। ओके, आपकी आप बात करें लक्षद्वीप की तो ये एक टेरिटरी है, बहुत बार आता है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, U N U N E P का ऑफिस कहाँ है, ऑफिस का मुख्यालय कहाँ है, मतलब इंडिया का ऑफिस, इंडिया में ऑफिस कहाँ है, सॉरी इंडिया में ऑफिस जो है न्यू दिल्ली में पड़ेगा। कहाँ पड़ेगा भैया हमारा? न्यू दिल्ली में पड़ेगा। कहाँ पड़ेगा आपका? न्यू दिल्ली में पड़ेगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने अपना भाषण कहाँ पर दिया? पहला भाषण यानी फर्स्ट जो है, जो भाषण है उन्होंने कहाँ पर दिया? तो ये ध्यान रखिए बी एच यू में दिया। कहाँ दिया? बी एच यू में दिया। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, एग्जाम में आते आता। अगला क्वेश्चन है कैड ओके कैल्शियम क्या है? कैल्शियम ऑक्साइड क्या है भैया? कैल्शियम ऑक्साइड जो है उसका दूसरा नाम क्या है? तो उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? क्विक। क्या बोलते हैं? क्विक, ओके लाइम बोलते हैं, क्विक लाइम बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसे? क्विक लाइम बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। C A two sorry C A O को क्या बोलते हैं? कैल्शियम ऑक्साइड को बोलते हैं, क्विक लाइम भी बोला जाता है। अगला क्वेश्चन था कर्नाटक का क्वेश्चन था, यक्षगान आपसे आया था, ये फेमस क्वेश्चन है। यक्षगान नृत्य कहाँ का नृत्य है? तो ये कर्नाटक का नृत्य है। कहाँ का भैया? कर्नाटक का नृत्य है। ठीक है, कहाँ का है? कर्नाटक का नृत्य है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर, कर्नाटक का नृत्य यक्षगान आपसे पूछा गया, और भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, 2020 में कितने नेशनल हाईवे बनाने का लक्ष्य किया गया है? तो यह है 2020 का ये क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर क्वेश्चन है। तीन से लेकर पाँच तक क्वेश्चन आपको करंट अफेयर के आ रहे हैं। बाकी आपका जीके जो है इतना मॉडरेट आ रहा है, मैं आपसे टफ नहीं बोलूँगा। और प्लस एक चीज़ बताऊंगा कि भैया ये इतना मैं एक एक लाइन बोल रहा हूँ, इतना ऐसे नहीं आ रहा है, आ रहा है चार लाइन, तीन लाइन, दो लाइन में क्वेश्चन आ रहा है। तो आपको पढ़ने में समय लग सकता है, एक लाइन पढ़ोगे, दो लाइन पढ़ोगे, तीस लाइन पढ़ोगे, उसको एलेबरेट कर कर उसको आपको शॉर्ट कर कर बना कर लिखना है। इतनी ज़्यादा स्पीड आपकी पढ़ने की होगी, उतना अच्छा एग्जाम आपका जाएगा, प्रैक्टिस आपकी अच्छी हो जाएगी। ठीक है, तो फ्रेंड यहाँ पर जितने भी मैंने क्वेश्चन बताया, ओके, यहाँ पर ये देखिए लास्ट क्वेश्चन जो है हमारा यहाँ पर हो ही गया था। ठीक है, ये जो है लास्ट क्वेश्चन कर्नाटक लक्ष्य, ओके ये हो गया, हाईवे होगा। ओके, तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपसे बोल रहा था कि भैया आपको पीडीएफ कहाँ से मिलेगी, कि पीडीएफ जो है आप कर से कर पाओगे, तो Online free Study लिखिएगा। ठीक है, स्टडी जब लिखोगे, Online free Study लिखोगे, स्टडी जब लिखोगे तो उसमें डबल बाय लगाएगा, टेलीग्राम करना है, टेलीग्राम पर, कहाँ पर? टेलीग्राम पर। ठीक है, उसको करना है। ओके, अब मैं देखिए आज मैं आपको फर्स्ट एक सेकंड शिफ्ट ही करा पाया हूँ, लेकिन मैं आपको कल से फर्स्ट शिफ्ट भी कराऊंगा, ठीक है, और सेकंड शिफ्ट भी कराएंगे। ठीक है, तो दोनों शिफ्टें हमारी हो जाएंगी, जिसमें कि आपको सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। अभी हमने इतने ही क्वेश्चन कराए हैं, बाकी क्वेश्चन मैं आपको करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, Online free Study के नाम, स्टडी के नाम से जो है आपका चैनल है, स्टडी को बाय डबल बाय करिएगा, सारे चीज़ एक साथ लिखिएगा, पूरा रेगुलर लिखना है। ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम, पीडीएफ आपको मिल जाएगा। ओके, तो I think ये सारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई है वीडियो तो लाइक कर दीजिए, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल का आइकन जो है नोटिफिकेशन के लिए, ओके, नोटिफिकेशन के लिए दबा लीजिएगा। ओके, जिससे क्या आपको नोटिफिकेशन आते रहें और आपको जब भी मैं वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आ जाए और आपको मिल जाए। ठीक है, और हाँ एक चीज़ और, जितने भी स्टूडेंट हैं जो एमपी के लिए पढ़ रहे हैं, एमपी पुलिस के लिए पढ़ रहे हैं, एमपी पीएससी के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है, ओके, तो ये दोनों के लिए, एमपी पुलिस के लिए, एमपी के कोई भी एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं उसके लिए जीके मैं आपको लेके आने वाला हूँ। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जीके रहेगा। एग्ज़ाम के जितने क्वेश्चन आ रहे हैं वो क्वेश्चन क्या हैं, प्रीवियस क्वेश्चन से लेकर आपको पूरी स्टडी यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। कुछ वीडियोस के सैंपल आपको पढ़े हुए जो उठाकर देख सकते हैं, ओके, अगर आपको पढ़ना है तो। ओके, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. बस आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।